Welcome to exam Sahpathi. आज के इस वीडियो में हम junior के हिस्ट्री के सिलेबस के क्रम में अगला टॉपिक देखेंगे जो कि है स्वाधीनता आंदोलन। और ये टॉपिक थोड़ा लंबा है, इसका हम तीन पार्ट में अध्ययन करेंगे। तो पहले सबसे पहले देखते हैं, तो इसकी शुरुआत करते हैं हम गांधी युग से। तो इनका जन्म, महात्मा गांधी का जन्म जो है 1869 ईस्वी में गुजरात के काठियावाड़ ज़िले के पोरबंदर नामक स्थान पर हुआ था। और इनके पिता का नाम क्या था? तो पिता का नाम करमचंद गांधी, माता का नाम आपको पता होगा पुतली बाधी, पुतली बाई। लेकिन इनके दादा का नाम क्या था? तो दादा का नाम था उत्तम चंद। ठीक है, तो दादा का नाम याद रखना क्योंकि माता पिता का नाम पहले भी पूछा जा चुका है। गांधी के पत्नी का नाम क्या था? तो उनका नाम था कस्तूरबा गांधी, जिनको बा के नाम से जाना जाता था। तो बा के नाम से किसको जाना जाता था, ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो ये जाना जाता था कस्तूरबा गांधी को। इन्होंने अपनी वकालत की पढ़ाई कहाँ की थी? तो ब्रिटेन के द इनर टेम्पल नामक कॉलेज में किया था। महात्मा गांधी ने अपनी वकालत की पढ़ाई ब्रिटेन के द इनर टेम्पल नामक कॉलेज में किया था। और भारत वापस आने के बाद नासिक और राजकोट में अपने वकालत की प्रैक्टिस की। ठीक है ना, तो इनर ब्रिटेन के द इनर टेम्पल कॉलेज से पढ़ाई करके इन्होंने नासिक और राजकोट में अपने वकालत की प्रैक्टिस की। इनके दादा का नाम क्या था? तो दादा का नाम था उत्तम चंद। आगे देखते हैं, आगे आपका अट्ठारह सौ तिरानवे ईस्वी में क्या हुआ कि एक गुजराती व्यापारी थे जिनका नाम था दादा अब्दुल्ला, और इनका केस लड़ने के लिए गांधी कहाँ गए? अफ्रीका चले गए, जहाँ पर पीटर्स मोहिट्सबर्ग, ये नाम आप याद रखेंगे, इसका जो है उच्चारण अलग-अलग हो सकता है लेकिन आप सेम इसी तरह से मिलेगा आपको। पीटर्स मोहिट्सबर्ग नामक रेलवे स्टेशन पर इन्हें क्या किया गया, अंग्रेज़ों ने ट्रेन से नीचे फेंक दिया। ठीक है ना, क्योंकि ये अश्वेत थे, यानी कि ये अंग्रेज़ नहीं थे, तो उनके डिब्बे में ये यात्रा कर रहे थे, तो इनको जो है आप बाहर फेंक दिया गया। इसमें आपको इम्पोर्टेंट क्या याद रखना है कि स्टेशन का नाम पीटर्स मोहिट्सबर्ग नामक रेलवे स्टेशन। और जिसके बाद अट्ठारह सौ चौरानवे इन्होंने नटाल इंडिया कांग्रेस का गठन किया था। तो अट्ठारह सौ चौरानवे में नटाल इंडिया इंडियन कांग्रेस, ये आपसे पूछा जाता है नटाल इंडियन कांग्रेस की स्थापना किसने की थी? तो महात्मा गांधी ने की थी। ठीक है ना। गांधी ने 1904 में क्या किया कि दक्षिण अफ्रीका में इंडियन ओपिनियन नामक पत्रिका प्रकाशित की थी। तो इंडियन ओपिनियन पत्रिका भी किससे संबंधित है, ये भी आपसे पूछा जाता है। तो इंडियन ओपिनियन पत्रिका जो है ये महात्मा गांधी से संबंधित है और इसकी जो है 1904 में इसको प्रकाशित किया गया था। यह पत्रिका सबसे पहले तेलुगु भाषा में प्रकाशित हुई थी। तो इंडियन ओपिनियन पत्रिका अफ्रीका में जो प्रकाशित हुई थी वो तेलुगु भाषा में प्रकाशित हुई थी। गांधी ने अपना सर्वप्रथम सत्याग्रह अफ्रीका में किया था। तो आपका जो है अगर गांधी जी का सर्वप्रथम सत्याग्रह पूछा जाए तो वो अफ्रीका में किया था, लेकिन जो है भारत में पूछा जाए तो भारत में आपका चंपारण सत्याग्रह था, ठीक है ना। तो सबसे पहले जो सत्याग्रह किया था गांधी जी ने वो कहाँ कहाँ किया था? तो वो अफ्रीका में किया था। 9 जनवरी 1915 को गांधी क्या हुआ कि पूर्ण रूप से भारत लौट आए। तो 1915 में ये भारत लौट के आए थे। 9 जनवरी 1915 को ये डेट इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसी दिन क्या होता है, इसीलिए जो है इनके वापस आने के लिए के लिए ये प्रवासी दिवस के रूप में 9 जनवरी को मनाया जाता है, ठीक। गांधी के कहने पर भारत जो है वो प्रथम विश्व युद्ध में, प्रथम विश्व युद्ध कब से कब तक हुआ था? 1914 से 18 तक। तो प्रथम विश्व युद्ध में भारत जो है हिस्सेदार बना था, किसके कहने पर? गांधी के कहने पर। इसीलिए जो है इनको हार्डिंग द्वितीय जो थे उन्होंने गांधी को कैसरे हिंद, जुलू युद्धू और आर्मी में भर्ती करने वाले सार्जेंट की उपाधि से नवाजा। तो आपसे पूछा जाता है कि आर्मी में भर्ती करने वाला सार्जेंट किसको कहा जाता है? तो वो कहा जाता है गांधी को, ठीक है। इसके अलावा कैसरे युद्ध, कैसरे हिंद, जुलू युद्धू, ये सब उपाधियाँ जो है गांधी के नाम पर ही हैं, ठीक है। अब आगे देखते हैं चंपारण सत्याग्रह के बारे में। तो चंपारण सत्याग्रह क्या था कि ये गांधी के द्वारा भारत में किया गया सर्वप्रथम सत्याग्रह था। तो गांधी ने जो सबसे पहले भारत में जो सत्याग्रह किया था वो था आपका चंपारण सत्याग्रह, लेकिन गांधी का प्रथम सत्याग्रह अफ्रीका में था, ठीक। 1917 में ये हुआ था। सन भी इंपॉर्टेंट है आपका चंपारण सत्याग्रह का। अब चंपारण जो है कहाँ पे है? तो वो बिहार के मोतिहारी ज़िले में चंपारण नामक जगह पर है। यहाँ पर क्यों ये हो रहा था? ये यहाँ पर तीन कठिया पद्धति यानी कि भूमि के तीन बटे हिस्से, तीन बटे बीस हिस्से पर नील की खेती करने के लिए कहा जाता था। किसानों से नील की खेती कराई जा रही थी, ठीक है। तीन कठिया पद्धति के विरुद्ध जो है ये चंपारण सत्याग्रह हुआ था, आप ये पॉइंट याद रखेंगे। लेकिन क्या हुआ कि जर्मनी में कृत्रिम नील की खोज हो गई, ठीक है, मतलब वहाँ पे केमिकल से नील बनाया जाने लगा। तो उस वजह से चंपारण के किसानों को उनकी लागत भी नहीं मिल पा रही थी, जितना लागत लगा के वो पैदा कर रहे थे उतनी लागत भी उनको नहीं मिल पा रही थी। इसी कारण यहाँ के किसानों ने विद्रोह कर दिया। तो तिनकठिया पद्धति के लिए जो है ये चंपारण सत्याग्रह किया गया था, ठीक है। जब यहाँ के किसानों ने विद्रोह कर दिया तो चंपारण के किसान थे राजकुमार शुक्ल, ये नाम इंपॉर्टेंट है याद रखना। इनके कहने पर जो गांधी थे वो चंपारण आए और यहाँ पर सत्याग्रह किया और उनको सफलता मिली। चंपारण सत्याग्रह की सफलता के बाद ही रविंद्रनाथ टैगोर ने गांधी को महात्मा की उपाधि से नवाजा था। तो गांधी को महात्मा की उपाधि कब मिली? तो चंपारण सत्याग्रह के बाद। और ये उपाधि किसने दी थी? तो ये उपाधि दी थी रविंद्रनाथ टैगोर ने, ठीक है। ये पॉइंट आप जरूर याद रखेंगे। तो ये हो गया आपका चंपारण सत्याग्रह के बारे में। अब आगे देखते हैं आगे क्या है। तो आगे है अहमदाबाद मिल मजदूर आंदोलन, जो कि हुआ था 1918 में। चंपारण सत्याग्रह कब हुआ था? 1917 में, ठीक है ना।
अहमदाबाद में क्या हुआ कि प्लेग फैला था, तो उस दौरान मजदूरों को 33% बोनस दिया जा रहा था। तो जो वहाँ के मिल थे उनके मजदूरों को प्लेग फैला था, इस वजह से 33% बोनस दिया जा रहा था। लेकिन जब प्लेग समाप्त हो गया तो ये बोनस देना मिल वालों ने बंद कर दिया, जिससे मिल के मजदूरों ने क्या किया, आंदोलन कर दिया। ठीक है, तो मिल के जो मालिक थे अंबालाल साराभाई, उनकी बहन अनुसुईया बेन ने महात्मा गांधी को अहमदाबाद आने के लिए पत्र लिखा। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि अहमदाबाद मिल मजदूर आंदोलन के लिए आ, किसने जो है महात्मा गांधी को पत्र लिखा था, तो वो थी अनुसुईया बेन, जो कि मिल के मालिक अंबालाल साराभाई की बहन थी। गांधी जो है अहमदाबाद आए और यहाँ पर गांधी ने अपना सबसे पहला भूख हड़ताल किया। तो जो सबसे पहला भूख हड़ताल है वो किया था अहमदाबाद मिल मजदूर आंदोलन में। और सबसे पहला जो है भारत में सत्याग्रह कहाँ पे हुआ था, तो वो चंपारण सत्याग्रह था। ठीक है ना, तो सबसे पहला भूख हड़ताल अहमदाबाद मिल मजदूर आंदोलन में हुआ था 1918 में। सन इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, तो यहाँ पे इनको सफलता मिली। ठीक है, तो उसके बाद अब अगला देखते हैं। तो अगला है आपका खेड़ा सत्याग्रह। तो खेड़ा सत्याग्रह के बारे में देखते हैं। खेड़ा सत्याग्रह भी आपका 1918 ईस्वी में हुआ था। और खेड़ा कहाँ पे है, तो खेड़ा भी गुजरात में स्थित है। यहाँ पर क्या हुआ कि पिछले वर्ष के मुकाबले वर्तमान वर्ष का उत्पादन एक बटा चार से भी कम था, जिसके बाद भी यहाँ के किसानों से लगान लिया जा रहा था। यहाँ पे ये कहा गया था कि अगर पिछले वर्ष की मुकाबले इस वर्ष जो है आपका उत्पादन एक बटा चार से कम होगा तो आपसे लगान नहीं लिया जाएगा। लेकिन इस वहाँ यहाँ पे जो है अकाल पड़ा था और एक बटा चार से कम उत्पादन भी हुआ था, उसके बाद भी लगान लिया जा रहा था। इसी कारण जो है खेड़ा के दो किसानों, क्या नाम था उनका, मोहनलाल पांड्या और शंकरलाल पारिक के कहने पर महात्मा गांधी जो है वो खेड़ा गए और यहाँ पर भी सत्याग्रह किया और इनको सफलता मिली। ठीक है, तो खेड़ा सत्याग्रह में भी जो है गांधी को सफलता मिली 1918 में। और यह गांधी का भारत में दूसरा सत्याग्रह था। प्रथम सत्याग्रह भारत में कौन सा था, तो वो था चंपारण सत्याग्रह। दूसरा सत्याग्रह क्या हो गया, तो दूसरा सत्याग्रह हो गया खेड़ा सत्याग्रह 1918। ठीक, अब आप देखेंगे अगला जलियांवाला बाग हत्याकांड जो कि 1919 में हुआ था। और इससे रिलेटेड देखिए क्या हुआ था कि रोलेट एक्ट था। तो रोलेट एक्ट 18 मार्च 1919 को भारत में लागू किया गया। रोलेट एक्ट क्या था, रोलेट एक्ट जो है ये था कि वहाँ पे आपको किसी भी बिना किसी, अगर आप कहीं भी इकट्ठा होते हैं तो आपको बिना कुछ बताए ही आपको गिरफ्तार कर लिया जाएगा। ठीक है, तो ये क्रांतिकारी गतिविधियों पर जो है रोक लगाने के लिए अंग्रेज सरकार ने इसको लागू किया था। रोलेट एक्ट को जिन्ना ने कहा काला कानून। ठीक है, तो काला कानून किसने कहा था, तो रोलेट एक्ट को जिन्ना ने जो है काला कानून कहा था। और इसे ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, बिना वकील, बिना अपील और बिना दलील वाला कानून कौन था, तो वो था आपका रोलेट एक्ट। ठीक है, बिना अपील, बिना दलील और बिना वकील वाला कानून कौन था? तो वो था रोलेट एक्ट। रोलेट एक्ट के विरोध में गांधी ने फरवरी 1919, डेट इंपॉर्टेंट है आपका, फरवरी 1919 याद रखना आप लोग, गांधी ने जो है बम्बई में सत्याग्रह सभा का गठन किया था रोलेट एक्ट के विरोध में, ठीक है। आपको डायरेक्ट पूछा जाएगा कि कहाँ पे ये गठन, सत्याग्रह सभा का गठन किया गया था, तो ये हुआ था बम्बई में, फरवरी 1919 इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। इस एक्ट के तहत पंजाब के दो महत्वपूर्ण नेता जिनका नाम था डॉक्टर सतपाल और सैफुद्दीन किचलू, इन दोनों को क्या किया गया कि गिरफ्तार कर लिया गया था, ठीक है। ये दोनों पंजाब के महत्वपूर्ण नेता थे, इनको गिरफ्तार कर लिया गया और इनकी जो है गिरफ्तारी के विरोध में हंसराज नाम के एक व्यक्ति था जिसने 13 अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग में एक बैठक बुलाई थी, ठीक है। और वहाँ पे लोग का, काफ़ी लोग इकट्ठा हुए और लेकिन पंजाब का जो जनरल था, जनरल ओ डायर उसका नाम था, उसके कहने पर आर डायर ने, ठीक है, निहत्थी भीड़ पर गोलियाँ चलाई थी। तो ये जनरल ओ डायर अलग है, आर डायर अलग है, ठीक है, दोनों अलग अलग हैं। तो जनरल ओ डायर जो है पंजाब का उस समय जनरल था, उसके कहने पर आर डायर ने जो है निहत्थी भीड़ पर गोलियाँ चलवाई थी, ठीक है ना। और इससे जो है कई काफ़ी लोग मर गए। और इसमें जो है रविंद्रनाथ टैगोर ने इस घटना से आहत होकर अपनी सर की उपाधि, उनको नाइटहुड की उपाधि मिली थी रविंद्रनाथ टैगोर को, तो उन्होंने अपनी ये उपाधि त्याग दी थी, ठीक है। रविंद्रनाथ टैगोर ने ओ डायर को इस घटना के लिए ब्रिटेन में स्वार्ड ऑफ ऑनर सम्मान से सम्मानित किया गया। जो ओ डायर थे जिन्होंने ये गोली चलाने का आदेश दिया था, मतलब कि जिनके कहने पर ये गोली चलाई गई थी, उनको जो है इंग्लैंड में, ब्रिटेन में स्वार्ड ऑफ ऑनर सम्मान से नवाजा गया इसी घटना के लिए। उधम सिंह थे, आप उधम सिंह का नाम जानते होंगे, सुना होगा आपने। इन्होंने ब्रिटेन जा कर के ओ डायर की गोली मारकर हत्या कर दी, जिस कारण उधम सिंह को 13 मार्च 1940 को फांसी दी गई। तो इनको जब फांसी दी गई, ये डेट आपसे पूछी जाती है, तो उधम सिंह को 13 मार्च 1940 को फांसी दी गई। क्यों? क्योंकि इन्होंने ब्रिटेन जाकर ओ डायर की गोली मारकर हत्या कर दी थी। अब देखिए, एक कमेटी का गठन किया गया था इसकी हत्याकांड की जांच करने के लिए। तो जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए अंग्रेज़ों द्वारा हंटर कमेटी का गठन किया गया। तो हंटर कमेटी का गठन आप याद रखेंगे क्यों किया गया था, तो वो किया गया था जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए। हंटर कमेटी में तीन भारतीय थे, जो कि इनका नाम था सुल्तान अहमद, जगत नारायण और चमन लाल सीतलवाड़। आपको नाम याद रखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना। ये हंटर कमेटी में शामिल थे। और भारतीयों ने जो है क्या, कौन सी कमेटी बनाई थी इसके जांच के लिए, जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए, तो वो थी तहकीकात कमेटी का गठन भारतीयों के द्वारा किया गया था। हंटर कमेटी का गठन अंग्रेजों ने किया था, ठीक है ना।
और तहकीकात कमेटी के जो प्रमुख सदस्य थे वो कौन थे? तो वो थे मदन मोहन मालवीय, मोतीलाल नेहरू और महात्मा गांधी। तो ये तीनों जो है तहकीकात समिति के प्रमुख सदस्य थे, ठीक। अब आगे देखते हैं हंटर कमेटी, आप याद रखना, और तहकीकात कमेटी, ये दोनों जो है जलियांवाला बाग हत्याकांड से संबंधित है। अब अगले वीडियो में हम लोग स्वाधीनता आंदोलन के अगले अगले पार्ट की बात करेंगे। उम्मीद करता हूँ चीज़ें आपको इसमें समझ में आई होंगी। अगर वीडियो पसंद आया तो आप लाइक करेंगे और अपने दोस्तों तक जरूर शेयर कर दिया कीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।